Hello friends, my name is Rakesh and Auto Wiser channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, simple one electric scooter अब मार्केट में आ गया है, जिसके चलते अब मार्केट में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन हमें देखने को मिलेगा। Specially Ola S1 Pro और simple one electric scooter के बीच में अगर आप इस टाइम पर कोई एक electric scooter लेना चाहते हैं तो उसके ऊपर हमने फुल डिटेल में वीडियो किया हुआ है, वो वीडियो आप जरूर से चेकआउट कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर ऊपर कार्ड में जरूर से मिल जाएगा। नाउ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं simple one electric scooter के कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स के बारे में, यानी कि इसमें कुछ कुछ कमियां अभी भी हैं जो कि कंपनी को जरूर से कंप्लीट कर देनी चाहिए। बाकी जो लोग इस scooter को बाय करने का प्लान कर रहे हैं वो इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखें। और दोस्तों, इस तरीके की वीडियो से किसी भी कंपनी को हम डिफेम नहीं करना चाहते, क्योंकि इस तरीके की वीडियोस अगर कंपनी तक पहुंच जाती है तो कंपनी अपने जो production model है उसमें कुछ ना कुछ जरूर से चेंजेस कर सकती है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर से दबाएं। दोस्तों, सबसे पहले प्रॉब्लम की बात की जाए तो वो है इसका रीजन ब्रेकिंग। जी हाँ दोस्तों, जब से ये scooter लॉन्च हुआ है तब से कंपनी ने कहीं पर भी रीजन ब्रेकिंग सिस्टम के बारे में कंपनी ने अनाउंस नहीं किया है। तो इस scooter में मुझे नहीं लगता कि कहीं पर भी रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम हमें देखने को मिलेगा, जो कि ओला S1 Pro में हमें देखने को मिलता है। इस तरीके से काफ़ी सारे scooter हैं उनमें रीजनरेटिव ब्रेकिंग देखने को मिलता है, बट इसमें हमें इतना अच्छा रीजनरेटिव ब्रेकिंग देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि इसकी रेंज 200 किलोमीटर से ज़्यादा की मिलेगी, बट अगर रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम इसमें होता तो काफ़ी अच्छा होता। सेकंड, जब इस scooter का मैंने रियर पार्ट देखा तो यहाँ पर बेल्ट ड्राइव का हिस्सा काफ़ी ज़्यादा ओपन है, जिससे कि आगे फ्यूचर में वाटर, डर्ट, मड वगैरह में बेल्ट ड्राइव में शायद से प्रॉब्लम आ सकती है। तो यहाँ पर कंपनी को ये थोड़ा सा पार्ट कवर कर देना चाहिए, जिससे कि 100% तो यहाँ पर प्रोटेक्ट नहीं होगा, बट 80% मुझे लगता है कि यहाँ पर कवर करने से बचाया जा सकता है इसकी बेल्ट ड्राइव को। नेक्स्ट दोस्तों, जिस तरीके से लोग अपनी सहूलियत के हिसाब से आजकल scooter को बाय करते हैं कि वो अपने इस scooter पर किसी भी फैमिली मेंबर को ईजिली बिठा सकें या फिर कोई भी सामान वगैरह इस पर रख सकें, उस तरीके का जो प्रैक्टिकल scooter है वो हमें electric scooter में अभी कम देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर इस तरीके के प्रैक्टिकल scooter हमें सिर्फ आईसी इंजन में ही देखने को मिलते हैं, जो कि कंपनी से डायरेक्ट विद एसेसरीज लॉन्च होकर आते हैं, जो कि इसमें नहीं है। यहाँ पर इस scooter में लेडीज फुटरेस्ट नहीं है, जो कि मेरे अकॉर्डिंग काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कंपनी को इसमें लेडीज फुटरेस्ट भी जरूर से देना चाहिए एसेसरीज में। नेक्स्ट, इसी तरीके से ओला scooter से भी काफी लोग परेशान है कि उस scooter में मेन स्टैंड नहीं है। यहाँ पर काफी लोग मेन स्टैंड की वजह से परेशान है। इसी तरीके से हमें simple one electric scooter में भी मेन स्टैंड नहीं मिलने वाला। हालांकि आगे एसेसरीज में शायद से कंपनी दे दे, बट यहाँ पर लोग काफी ज्यादा तब तक परेशान हो जाते हैं जब तक एसेसरीज कंपनी लॉन्च करती है। तो जब ये scooter लॉन्च हो तभी इसकी सारी एसेसरीज लॉन्च की जाए तो काफी सही रहेगा। तो इस scooter में भी हमें मेन स्टैंड नहीं मिलता। वहीं इस scooter का जब मैंने डिजाइन देखा तो इस scooter का फ्रंट में मुझे कोई भी लगेज हुक नहीं दिखा, जिसमें कि हम अपना काफी सारा सामान लटका देते हैं। तो ये भी एक चीज इसमें मिसिंग है। और सेम ऐसे ही जब मैंने इसका अंदर से लुक देखा तो यहाँ पर मुझे कहीं पर भी इसमें फ्रंट पॉकेट नजर नहीं आ रही। तो यहाँ पर ये भी एक चीज मिसिंग है जिसमें कि हम मोबाइल वगैरह चलते हुए रख सकते हैं या फिर या फिर सफाई करने वाला कपड़ा उसमें जरूर से होता है सभी की पॉकेट में, तो यहाँ पर वो भी इसमें नहीं है। इसके अलावा दोस्तों इस scooter का बूट स्पेस काफी बड़ा दिया है कंपनी ने। यहाँ पर 30 लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है, जिसमें आपको बड़ा हेलमेट ईजिली आराम से फिट हो जाएगा। बट इस बूट स्पेस में कोई भी एलईडी लाइट नहीं मिलती, जो कि ओला scooter में भी मिसिंग है। बट टीवीएस एंटॉर्क वगैरह में आपने देखा होगा कि उसके बूट स्पेस में लाइट मिलती है, जो कि अंधेरे में काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है। वहाँ पर सामान को एक्सेस करने के लिए एक एलईडी लाइट जरूर से देनी चाहिए कंपनी को, जो कि simple one electric scooter में आपको नहीं मिलेगी। आ, साथ ही दोस्तों इस scooter में मुझे कहीं पर भी इसका यूएसबी सॉकेट नहीं दिखा है, यानी कि मोबाइल को चार्ज करने के लिए जो यूएसबी पॉइंट होता है वो इस scooter में मुझे कहीं भी नजर नहीं आ रहा है। अगर आपको दिखा है तो कमेंट करके जरूर से बताना। और दोस्तों ओला scooter ने एक नया ट्रेंड चला दिया है अपने scooter में स्पीकर देकर, तो यहाँ पर scooter में स्पीकर की भी कमी मुझे यहाँ पर लग रही है और यहाँ पर एक माइक और स्पीकर जरूर से होना चाहिए इस scooter को कंट्रोल करने के लिए या फिर इसमें म्यूजिक वगैरह प्ले करने के लिए। हालांकि मुझे लगता है कि कंपनी यहाँ पर नोटिफिकेशन वगैरह के लिए कोई ना कोई छोटे स्पीकर जरूर से इसमें दे सकती है। इसके अलावा दोस्तों इसके production model में शायद से हमें कीलेस एंट्री भी इस scooter में देखने को मिल जाए, बट अभी तक जितने भी हमने वीडियोस देखी हैं उनमें किसी में भी कीलेस एंट्री इसमें देखने को हमें नहीं मिल रही। और लास्ट दोस्तों इस scooter की जो रेंज है वो 200 किलोमीटर से ज़्यादा की मिलने वाली है, जो कि इसके सभी कॉम्पिटिटर से काफ़ी ज़्यादा है, यानी कि इतनी रेंज किसी भी electric scooter में अभी तक हमें देखने को नहीं मिल रही, जिसमें कि आपको सभी एडवांस फीचर मिल जाते हैं। और इस scooter की प्राइस भी कम है, इसके कॉम्पिटिटर को देखा जाए तो यहाँ पर ओला, एथर, टीवीएस वगैरह से सबसे इसकी प्राइस काफ़ी कम है, इसलिए इस scooter को काफ़ी लोग बाय करना पसंद करेंगे। बट इस scooter में मुझे सबसे बड़ी कमी जो लगी है वो है इस scooter की बैटरी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कंपनी ने इस scooter को लाइट वेट और रेंज ज्यादा करने के लिए एनएमसी बैटरी टाइप का यूज किया है। यहाँ पर अगर कंपनी एलएफपी बैटरी का यूज करती तो काफी सही रहता, बट वहीं एथर, हीरो, ओकिनावा और टेस्ला जैसी बड़ी कंपनी अपने व्हीकल में एलएफपी बैटरी टाइप का यूज कर रही है, जो कि लाइटर नहीं होती, कॉम्पैक्ट भी नहीं होती, एनर्जी भी आपको ज़्यादा नहीं मिलती, यानी कि इसमें रेंज भी आपको ज़्यादा नहीं मिलती इस बैटरी से। बट एलएफपी बैटरी टाइप में कम समय में पावर काफ़ी अच्छी मिल जाती है, लाइफ साइकिल भी एनएमसी से ज़्यादा होता है, हायर थर्मल मैनेजमेंट होता है जो कि फायर से प्रोटेक्ट करता है, रिसाइकिल करने में भी ईजी होता है और एलएफपी बैटरी टाइप की कॉस्टिंग भी कम होती है। तो यहाँ पर simple energy कंपनी ने ऑलरेडी अपने मोटर से लेकर थर्मल मैनेजमेंट में काफ़ी ज़्यादा आर की हुई है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि कंपनी कस्टमर को एक बेस्ट scooter देगी, बट इसकी जो बैटरी टाइप है वो यहाँ पर एनएमसी है, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा डाउटफुल लग रही है। हालांकि ओला कंपनी भी एनएमसी यूज़ कर रही है, बट कुछ टाइम बाद कंपनी एनएमसी की जगह पर एलएफपी बैटरी यूज़ करने लग जाएगी। तो यहाँ पर काफ़ी सारे electric मैन्युफैक्चर पहले एनएमसी बैटरी यूज़ करते थे, जैसे कि हीरो और ओकिनावा भी पहले एनएमसी बैटरी यूज़ किया करती थी, बट अब उन्होंने चेंज करके एलएफपी बैटरी पर शिफ्ट हो गए हैं। बाकी अभी तक इस scooter का प्रोटोटाइप मॉडल ही दिखाया गया है, जब ये scooter एक्चुअल प्रोडक्शन में जाएगा तो देखते हैं कि इसमें क्या कुछ बड़े चेंजेस देखने को मिलते हैं। इन सब प्रॉब्लम के अलावा दोस्तों इस scooter में आपको क्या प्रॉब्लम नजर आ रही है कमेंट करके जरूर से बताना। और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूं आपसे एक और ऐसी नई वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and safe ride.